दोस्तो मानव मन का मनो विज्ञान बहुती सानदार और इंट्रेस्टिंग विश्यों में से एक है आज के समय में मानव मन के उपर बहुत सी अनुसंदान होते के बावजूद भी बहुत सी बातें एक रहस्य बंद कर रह गई है अभी भी पूरी दुनिया में बहुत से साइन्टिस्ट लोग ये जानने की कोशिस कर रहे हैं कि हमारा दिमाग कैसे काम करता है बलकि वास्तों में ये दुनिया में सबसे कम समझाने वाली चीजों में से एक है तो दूस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं Human Behavior के बारे में कुछ ऐसे ही मज़ेदार Psychology Facts के बारे में So without any further delay, let's get started Psychology के अनुसार आप जितना कम सोचोगे आपका दिमाग उतनी ही तेजी से काम करता है यानि कि आपको Overthink नहीं करना है अपने माइंड को तेजी से काम करवाने के लिए हमारे जिमाग में दिन बर में कितनी चीज़े आती है और उनका कोई मतलब भी नहीं होता हमारी जिंदगी में पर हम तब भी उसे सोचते रहते हैं और Overthink करते रहते हैं इसलिए यदि आप चाहते हैं कि आपका माइंड बहुत अच्छे से काम करता रहें तो सबसे पहले इस Overthinking को छोड़ दीजिए और साइकलोजी कहता है कि किसी से प्यार होने पर हमारी आखों के काली फुतलियां बड़ी हो जाती है अगर आप किसी से प्यार करते हो तो उस इंसान के आने पर आपकी आखों के काली फुतलियां बड़ी हो जाती है और ये तरीका आप दूसरों को जासने के लिए भी कर सकते हो कि वो आपको पसंद करते हैं या नहीं और साइकलोजी के अनुसार हम जिन से प्यार करते हैं उनसे गुस्सा नहीं रह सकते अगर आप किसी से प्यार करते हो तो आप उनसे ज्यादा समय तक गुस्सा नहीं रह सकते और अगर आप तीन दिन से जादा नाराज रहते हो तो वो कभी सच्चा प्यार था ही नहीं जब आपका दिल तूटता है तो आपका दिल कमजोर हो जाता है साइकलोजी कहता है कि जब आपका बरोसा प्रूडता है तो आपकी दिल के काम करने की प्रिक्रिया कमजोर हो जाती है अर्थार दोरे पढ़ने की संपावना बढ़ जाती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस समय हम मानसिक और सारीरिक तनाव से जूज रहे होते है दोस्तों इस परिस्तिती को जवान आदमी तो सहन कर सकता है पर बुड़े लोगों के साथ ऐसा नहीं होता तब ही तो आपने बहुत बार सुना होगा कि किसी के जाने के बाद उसके साथ ही का भी कुछ समय बाद देहान तो जाता है तो बात करते हैं अगले फेक्ट की आप अपने विजुलाइजेशन से अपने इस्किल को बढ़ा सकते है यानि कि आप अपनी सोच की सकती से अपनी कला को मजबूत बना सकते है दोस्तों विजुलाइजेशन आपके दिमाग का एक बहुती पौबरफुल अतियार है आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि एक आप है और एक विजुलाइजेशन यानि आपकी तलवार तलवार की कला में निपुण बनने के लिए आपको तलवार के साथ बार-बार प्रैक्टिस करना होगा अगर आपको किसी ऐसे इंसान के सामने लड़ने को बेज दिया जाए जो दस साल से तलवार बाजी की कला में निपुण है लेकिन उस इंसान के पाथ जंग खायोई तलवार है और आपके पाश पैनी तलवार है पर क्या तब भी आप उसके सामने एक मिनट भी टिक पाऊगे तो उसका सीधा सा जवामे नहीं क्योंकि उसके पास अनुबव है 10 साल का, जबकि आपके पास बिलकुल भी नहीं इसलिए कभी भी, अपने आपकी किसी दूसरे से तुलना मत करना क्योंकि आपको क्या पता, आपके सामने वाला एक साल का निपुण है या 10 साल का, और अपनी कला में निपुण बनने के कोशिज करिए और दोस्तो साइकोलोजी क्याता है कि जब भी हम किसी ग्रूप में होते हैं तो हम उन्हीं की तरफ देखते हैं जिनको हम पसंद करते हैं क्या उनको जानते हैं तो ये तरीका आप एक बार इस्तिमाल करके जरूर देखिएगा जब भी आप अपने दोस्तों के साथ ग्रूप में होंगे तो देखना कि किसकी आँखे आपकी तरफ हैं इससे आप आराम से ये जान सकते हो कि आपका कौन सा दोस्त आप से आकर से थे और दोस्तों कि आप जानते हो कि आपका दिमाग कुछ संबन्तों कोई संबाल सकता है सचाई तो ये है कि कोई इंसान सोसल मीडिया पर 500 या 1000 दोस्त बना तो सकता है पर उनके साथ वो मजबूत कनेक्शन नहीं बना सकता